तो दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज हम सीखेंगे MS powerpoint में कुछ इस तरह की एनिमेटेड thank you slide बनाना। देखिए दोस्तों, जब भी आप MS powerpoint में स्लाइड्स बनाते हैं तो thank you slides तो ज़रूर बनाते ही हैं। तो अगर आपकी देखिए लास्ट वाली स्लाइड कुछ इस तरह की दिखेगी तो देखिए बहुत ही अट्रैक्टिव दिखेगी और आपका जो गाइड है, टीचर है, वो आपसे इम्प्रेस हो जाएगा और आपके देखिए प्रैक्टिकल में फुल नंबर तो बिल्कुल पक्के। तो दोस्तों जस्ट आपने मेरे साथ इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। लिंक मैं दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में इस प्रैक्टिस फाइल की, वो डाउनलोड कर लेना और मेरे साथ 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 प्रैक्टिस करना। तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी पावर पॉइंट की कि आपने इस तरह की स्लाइड्स कैसे बनानी है और साथ ही में इस टाइप की स्लाइड्स अगर आपने कोई भी ऐड ऑन करना है तो वो भी आप कर पाएंगे ये वीडियो देखने के बाद। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। अब दोस्तों अगर आप कंप्यूटर की सारी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर चल जाइए जो कि W W W dot P C tips dot in. यहाँ पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मिल जाएंगी। और साथ ही में अगर आप हमारे यहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए अपने प्ले स्टोर से, जो कि creative learning by ritesh. सारे कोर्सेज बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में अवेलेबल हैं। तो जस्ट आप यहाँ पे वन टाइम पेमेंट करिए और सीखिए कंप्यूटर बिल्कुल डिटेल में। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
आइए दोस्तों, मैं आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि मैंने ये वाला इफ़ेक्ट पावर पॉइंट में कैसे बनाया। तो बिल्कुल देखिए डिटेल में बताने वाला हूँ, तो जस्ट आपने मेरे साथ फॉलो करना है। जो इसकी फ़ाइल की जो लिंक है मैं बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे साथ स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर सकते हैं। यकीन मानिएगा दोस्तों, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी होने वाली है और आपको बहुत कुछ यहाँ पर नया सीखने को मिलेगा। तो आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक नया पावर पॉइंट की विंडो ओपन कर लेता हूँ कंट्रोल एन की मदद से। और जैसे कि आपको पता है पावर पॉइंट में बाय डिफ़ॉल्ट देखिए दो टेक्स्ट बॉक्स मिलते हैं, तो जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसको यहाँ पे डिलीट कर लेता हूँ, तो ताकि मेरे सामने एक बिल्कुल ब्लैंक स्लाइड आ जाए। इसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे एक यहाँ पे शेप इंसर्ट करनी है, रेक्टेंगुलर शेप। तो जस्ट मैं इंसर्ट पे जाता हूँ, शेप पे जाता हूँ और यहाँ से एक रेक्टेंगल सेलेक्ट कर लेता हूँ और अपनी पूरी स्लाइड में ये वाला रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। जैसे आपका देखिए रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ हो गया, उसके बाद आपने इस रेक्टेंगल का कलर डिफाइन करना है। तो जस्ट मैं यहाँ पे देखिए शेप फॉर्मेट टैब में जाके शेप फिल में जाके इसको यहाँ पे लाइट ग्रे कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। वैसे जो मर्जी कलर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और शेप आउटलाइन में भी जाके इसको नो आउटलाइन कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लेता हूँ। इंसर्ट टैब में जाके यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे पूरी स्लाइड में अपना टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूँ, मतलब एक बड़ा सा टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लिया।
ताकि मैं यहाँ पे मैसेज लिख सकूँ thank you का। इसके बाद मैं यहाँ पे इसका साइज़ सेट कर लेता हूँ, लेट से मैं कर लेता हूँ 96 और जो इसका फॉन्ट स्टाइल है वो भी मैं सेट कर लेता हूँ। तो अगर मैं देखिए नीचे जाऊँ, मुझे थोड़ा सा कोई अच्छा सा फॉन्ट मिले जो बोल्ड सा दिखे, तो मैं वहाँ वो तो मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी के लिए मैं देखिए ये वाला फॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ जो कि है गिल सैस अल्ट्रा बोल्ड। तो जस्ट मैंने इसको सिलेक्ट किया। अब मैं यहाँ पे मैसेज लिख लेता हूँ, लेट से thank you. तो आप देखेंगे मैंने मैसेज लिख किया और थोड़ा सा मैं फॉन्ट इंक्रीज और कर लेता हूँ। तो जस्ट मैंने सेलेक्ट किया, 96 की जगह मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ 100, ताकि थोड़ा सा फॉन्ट हमारा बड़ा आ जाए। इसके बाद मैं यहाँ पे जो टेक्स्ट बॉक्स है एक्स्ट्रा, इसको मैं थोड़ा सा पीछे की तरफ यहाँ पे इसको छोटा कर लेता हूँ, मतलब रिसाइज कर लेता हूँ। और यहाँ पे क्लिक करके मैं इस जो टेक्स्ट बॉक्स है इसको प्लेस कर लेता हूँ बिल्कुल सेंटर ऑफ the slide. जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्किंग दिख रही है आपको डॉटेड लाइन की, तो आप इसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपने टेक्स्ट बॉक्स को कहाँ पे प्लेस करना है। तो मैंने बिल्कुल centre of the slide place कर लिया। अब आपने क्या करना है, आपने जो पीछे वाला टेक्स्ट बॉक्स है इस पर क्लिक करना है और कंट्रोल बटन प्रेस करके रखना है अपने कीबोर्ड से और सामने वाला टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करना है। इससे आपके देखिए दोनों टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट हो गए। इसके बाद आपने यहाँ पे शेप फॉर्मेट टैब में जाना है और जाना है मर्ज शेप में और यहाँ से सिलेक्ट करना है सब्ट्रैक्ट। तो आप देखेंगे आपका जो टेक्स्ट बॉक्स है वो पिछले वाले टेक्स्ट बॉक्स से सब्ट्रैक्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पे एक पिक्चर इंसर्ट कर लेता हूँ। पिक्चर इंसर्ट करने के लिए जब मैं इंसर्ट में जाता हूँ, पिक्चर्स में जाता हूँ और अपनी पिक्चर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पिक्चर सेव करके रखी है, वैसे आप जो मर्जी पिक्चर हो वो भी आप यहाँ पे सेव करके रख सकते हैं। वैसे इस पिक्चर का लिंक भी मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, तो अगर प्रैक्टिस करनी है तो ये वाली पिक्चर आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जस्ट मैंने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे इंसर्ट किया, तो आप देखेंगे पिक्चर इंसर्ट हो गई। अब मैं just shape for picture format tab में जाके यहाँ पे इसको क्रॉप कर लेता हूँ, क्रॉप कर लेता हूँ, एस्पेक्ट रेशियो रख लेता हूँ सिक्सटीन इस टू नाइन। जैसे आप देखेंगे आपकी यहाँ पे देखिए पिक्चर क्रॉप हो गई है और इसको मैं जस्ट बाहर की तरफ क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे पिक्चर आपकी क्रॉप हो गई है एस्पेक्ट रेशियो सिक्सटीन इस टू नाइन में। अब मैं जस्ट यहाँ पे अगेन पिक्चर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ सेंड बैकवर्ड, तो आप देखेंगे आपकी पिक्चर देखिए यहाँ पे चली गई, मतलब thank you का मैसेज है इसके पीछे आपकी पिक्चर यहाँ पे आ गई है। अब दोस्तों क्या करना है, मैंने एक सेकंड पिक्चर इंसर्ट करनी है। सेकंड पिक्चर इंसर्ट करने के लिए अगेन मैं यहाँ पे इंसर्ट टैब में जाके पिक्चर्स में जाके अपनी सेकंड पिक्चर सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि है ये वाली। अगेन मैंने इंसर्ट कर ली। अगेन मैं क्रॉप पे जाता हूँ और एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे रख लेता हूँ सिक्सटीन इस टू नाइन, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा नीचे की तरफ और क्रॉप कर लेता हूँ ताकि जो अनवांटेड पोर्शन है पिक्चर का वो यहाँ से हट जाए। उसके बाद मैं अगेन बाहर की तरफ क्लिक करता हूँ और अगेन इस पिक्चर पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, और इसको मैं थोड़ा सा इस तरफ ड्रैग कर लेता हूँ। तो अभी आप देखेंगे ये वाली पिक्चर है जो thank you के आगे आ रही है, हम चाहते हैं ये पिक्चर thank you के पीछे चल जाए। तो जस्ट मैं यहाँ पे इस पर क्लिक किया और यहाँ पे पिक्चर फॉर्मेट पे जाके क्लिक किया सेंड बैकवर्ड, तो आप देखेंगे आपकी पिक्चर देखिए पीछे चली गई है। और अगर मैं यहाँ पे जूम आउट करूँ, मतलब कंट्रोल के साथ थोड़ा सा स्क्रॉल, तो देखेंगे जूम आउट हो गया। और इस पिक्चर को मैं ड्रैग करूँ तो देखिए इस तरह का इफेक्ट आ रहा है जो हम चाहते थे। अभी मैं इसको एनिमेशन के थ्रू बनाएंगे कि हमने कैसे बनाना है। तो जैसे इस पिक्चर को मैं यहाँ पे बाहर की तरफ प्लेस कर लेता हूँ, मैंने देखिए जूम आउट किया हुआ है।
अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे एक लाइन आ जाए ताकि जब वो लाइन आपकी पिक्चर के साथ चले तो ये वाला इफेक्ट आपको दिखे। तो उसके लिए मैं अगेन यहाँ पे इंसर्ट में जाता हूँ और यहाँ पे एक शेप इंसर्ट कर लेता हूँ जो कि रेक्टेंगल की, और यहाँ पे ये वाला जो रेक्टेंगल है मतलब इस तरह की लाइन में यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ और इसका जो कलर है मैं ब्लैक रख लेता हूँ, ठीक है। और इस वाली लाइन को इस पिक्चर के साथ रख लेता हूँ, ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने रख लिया। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे एनिमेशन का इफेक्ट डालना है ताकि जब ये दोनों इस साइड स्क्रॉल हो तो आपकी एनिमेशन प्रॉपर फॉर्म में आए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे दोनों जो पिक्चर्स है मतलब जो ये वाला जो रेक्टेंगल है इसको सिलेक्ट किया और कंट्रोल बटन प्रेस करके ये वाली जो पिक्चर दोनों सिलेक्ट करी। अब एनिमेशन डालने के लिए जस्ट आप यहाँ पे जाइए एनिमेशन में और यहाँ पे जाइए ऐड एनिमेशन में, और जैसे आप नीचे जाएंगे ना यहाँ पे आपने मोशन पाथ में सिलेक्ट करना है लाइन। तो जैसे मैंने लाइन सेलेक्ट किया आपकी देखिए एनिमेशन यहाँ पे आ गई है। अब आपने जस्ट क्या करना है, यहाँ पे इफेक्ट ऑप्शन में जाके इसको डाउन की जगह सेलेक्ट कर लेना है लेफ्ट, ताकि आपकी एनिमेशन लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पे आए। अब दोस्तों एनिमेशन का आपने मोशन सेलेक्ट करना है तो जस्ट आपने क्या करना है, सबसे पहले जो रेक्टेंगल की जो लाइन है ना आगे वाली, आपने इस पर क्लिक करना है। तो आप देखेंगे ये वाली लाइन सेलेक्ट हो गई। आपने इस पर क्लिक करके ड्रैग करके आगे की तरफ यहाँ पे रखना है ताकि जो ये वाली लाइन है इस तरफ आपकी एनिमेशन में आए। तो आप देखेंगे ये वाली एनिमेशन आ गई है। इसी ढंग से आपने यहाँ पे जो पिक्चर वाली लाइन है इस पर सिलेक्ट करना है, ठीक है, और इसको क्लिक करके ड्रैग करना है। कब तक ड्रैग करना है, जब तक जब तक ये पिक्चर है इस एरो की को मैच ना कर जाए, ठीक है। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, मतलब यहाँ तक ही ड्रैग करना है जब तक आपकी पिक्चर जो एंड में एरो की है इसके साथ यहाँ पे मिल ना जाए। उसके बाद आपने यहाँ पे छोड़ देना है। इसके बाद मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स और इंसर्ट कर लेता हूँ। तो जस्ट मैं यहाँ पे जाता हूँ इंसर्ट में और यहाँ पे क्लिक करता हूँ टेक्स्ट बॉक्स में और यहाँ पे नीचे एक टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके अंदर मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ टेक्स्ट, तो जस्ट मैंने यहाँ पे साइज़ सबसे पहले सेट कर लिया लेट से 48, ठीक है साइज़, और यहाँ पे जो फॉन्ट है मैंने रख लिया लेट से एजेंसी एफ बी, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ अपना टेक्स्ट, ठीक है। तो जस्ट मैंने यहाँ पे लिखा, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिख लिया, feel to ask any questions. उसके बाद मैंने इसको सिलेक्ट किया पूरे टेक्स्ट को और यहाँ पे जो स्पेसिंग है ना जो ये वाली, इसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे कर दिया मोर स्पेसिंग पे क्लिक। उसके बाद जो इसकी स्पेसिंग है मैं यहाँ पे रख लेता हूँ let's say 10 and then okay press किया। तो आप देखेंगे इसकी स्पेसिंग में जो बीच में टेक्स्ट के जो लेटर्स थे उसके बीच में स्पेसिंग इंक्रीज हो गई है। इसका फॉन्ट मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, लेट से मैं 44 कर लेता हूँ ताकि ये ठीक आ जाए, और इसको भी मैं सेंटर में प्लेस कर लेता हूँ अपने स्लाइड के। तो आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट वे में देखिए स्लाइड तैयार हो गई है। अब इसको देखने के लिए जैसे मैं नीचे जाता हूँ यहाँ पे स्लाइड व्यू में या स्लाइड शो में, आप इस पर क्लिक करिए तो आप देखेंगे यहाँ पे ये वाली स्लाइड आपके सामने आ गई है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे अपनी स्लाइड में तो आपको ये वाला इफेक्ट दिख रहा है। अभी देखिए ये इफेक्ट काफ़ी फास्ट दिख रहा है। अगर आपने इसको स्लो करना है तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले जो ये वाली एनिमेशन है, ठीक है ना, ये वाला रेक्टेंगल, इसको सिलेक्ट करना है, कंट्रोल बटन प्रेस करके ये दोनों सिलेक्ट करने हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है एनिमेशन में, ठीक है, जो उसकी ड्यूरेशन है 2 सेकेंड्स, इसको मैंने कर देना है यहाँ पे 10 सेकेंड, ठीक है।
और यहाँ पे मैंने बाहर क्लिक कर लेना, मतलब टैब बटन प्रेस करना है। अब मैं अगेन यहाँ पे देखिए स्लाइड शो में जाता हूँ, ठीक है, और अपनी स्लाइड पे यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे अब आपकी एनिमेशन का इफ़ेक्ट। तो देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ पे इफ़ेक्ट आ रहा है और आपकी एक thank you की स्लाइड काफ़ी अच्छी बनेगी। मतलब जब भी आप कोई प्रेजेंटेशन देंगे और ये वाली thank you की स्लाइड बनाएंगे तो आपके लिए क्लैपिंग तो देखिए ज़रूर बनेगी और जो आपके टीचर है, आपके प्रोफेसर है, वो आपसे ज़रूर इम्प्रेस होने वाले हैं।
तो दोस्तों video कैसी लगी? अगर video अच्छी लगी और अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं कुछ इसी तरीके से तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। या तो आप हमारी वेबसाइट पे चल जाइए जो कि है W W W dot creative learning by ritesh dot in. यहाँ पे आपको हमारे सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। या आप बहुत ही आसानी से हमारी मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि है creative learning by Ritesh play store से। जैसे ही आप हमारी ऐप डाउनलोड करेंगे, हमारी वेबसाइट ओपन करेंगे, आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जिस कोर्स में भी एनरोलमेंट करनी है उस कोर्स में आप एनरोलमेंट कर सकते हैं और लाइफ टाइम एक्सेस पा सकते हैं सारी वीडियोस का। मतलब आपने एक बार पेमेंट करनी है, आपको लाइफ टाइम के लिए यहाँ पे रेगुलरली जो जो हम वीडियोस डालते रहेंगे वो इस कोर्स में आती रहेगी। साथ ही में आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा और व्हाट्सएप सपोर्ट मिलेगा। मतलब कोई भी डाउट हो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने डाउट्स यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। video कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही में हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना दोस्तों मत भूलना। Until and good bye, take care.